यूट्यूब चैनल Sarkari भारत। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है सीटेट का एग्ज़ाम हुआ था दिसंबर 2021 में और 2022 के जनवरी में स्टार्टिंग, मतलब ये पेपर चला था। तो उसकी रेस्पॉन्स की जारी की गई थी। उस रेस्पॉन्स की में यानी कि जो आपका पेपर था वो की वो पेपर जारी किया गया था। उस पेपर के अंदर जो मैथ्स पूछा गया था, गणित के जो सवाल पूछे गए थे, उन सवालों को मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। तो एक और शिफ्ट का पेपर है और 100% रियल पेपर है ये, इसमें कोई दोहराए नहीं कि एक भी क्वेश्चन सीटेट से बाहर नहीं है। देखिए, करेक्ट मार्क्स, रॉन्ग मार्क्स, ये सब कुछ उसकी रेस्पॉन्स की में था। तो आंसर की से मैंने सीधा स्क्रीनशॉट लेकर ही यहाँ पर क्वेश्चन को लेकर आया हूँ, ताकि आपको ऑथेंटिक जो क्वेश्चंस हैं वो आपको मिल सकें सीटेट से रिलेटेड। तो अगर आप सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि सीटेट 2022 या 2023 आपका लक्ष्य है क्रैक करने का, तो अभी तक आप लोगों ने जब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ना भी करें तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप क्लासेस को यहाँ पर पर डे लेते रहें और जो वीडियोस मिल रही हैं उनका फ़ायदा आप उठाते रहें, क्योंकि ये आपके लिए सीटेट के लिए, एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना पहला सवाल है, वह न्यूनतम संख्या चुनिए जो एक पूर्ण वर्ग है, प्रत्येक संख्या 16, 20 और 24 से भाग हो जाती है। देखिए, अगर पूर्ण वर्ग की बात करें तो 1600 पूर्ण वर्ग होता है, 3600 भी पूर्ण वर्ग होता है, 6400 भी होता है, 14400 भी ये एक पूर्ण वर्ग में ही माना जाता है। लेकिन संख्या पर यहाँ पर थोड़ा सा गौर करेंगे तो ये न्यूनतम संख्या पूछी गई है, छोटी से छोटी संख्या जो प्रत्येक संख्या 16, 20 और 24 से भागित भी हो जाती है, यानी कि डिविजिबल भी होगी, यानी कि प्रत्येक संख्या 16 से भी डिविजिबल होगी, 20 से भी डिविजिबल होगी, 24 से भी। तो अगर यहाँ पर देखते हैं तो 24 में 3 मल्टीप्लाई बाई 8 कर सकते हैं, कर सकते हैं। तो वो संख्या अगर 24 से डिविजिबल है तो 3 से भी डिविजिबल होनी चाहिए। तो 16 को देखें तो 1600 3 से डिविजिबल नहीं होता, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता, और 6400 भी 3 से डिविजिबल नहीं होता, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर 3600 की, तो 3600 16, 20 और 24 से पहले चेक कर लेते हैं, फिर 14400 को देखेंगे। तो 16 से चेक करेंगे 3600 को, 3600, तो 16 दूनी बत्तीस और 16 दूनी बत्तीस बचेगा 4, 16 दूनी बत्तीस बचेगा 8 और 16 पंजे 80। तो ये आपका यहाँ पर समाप्त होता है। ये भी आपका 16 से डिविजिबल है। इसके बाद अगर देखते हैं तो 3600 को अगर हम डिविजिबल करते हैं किससे, 20 से, तो 20 से तो ऑटोमेटिकली डिविजिबल हो ही रहा है, और 24 से डिविजिबल करके देखते हैं तो 24 से भी डिविजिबल ये होना चाहिए। तो 6 से काटते हैं, 6 4 24, 6 से काटते हैं 6 6 36, 600, और ये 4 से डिविजिबल हो जाएगा। यानी कि अगर लोएस्ट वैल्यू की बात करें तो चौ आपकी छत्तीस सौ जो वैल्यू निकल रही है वो लोएस्ट आ रही है, यानी कि न्यूनतम संख्या पूछी थी। ये भी डिविजिबल होगा हालांकि, लेकिन ये महत्तम संख्या में जाएगा, मतलब छोटी न्यूनतम संख्या नहीं होगी। तो ऑप्शन की अगर बात करें तो यहाँ पर जो ऑप्शन सही होगा वो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी कि छत्तीस सौ आपका इस सवाल का सही जवाब होगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है seven eight six three six four में दोनों छः के स्थानीय मानों का गुणनफल क्या होगा। देखिए छः के दो स्थानीय मान निकलेंगे, उन स्थानीय मानों का गुणनफल निकालना है। तो आप सबसे पहले वैल्यू लेट कर लीजिए। वैल्यू क्या है, वैल्यू को लिखिए seven eight six three six four. तो यहाँ पर अगर सिक्स का प्लेस वैल्यू निकालते हैं तो सिक्स जीरो निकलेगा, और यहाँ से सिक्स का प्लेस वैल्यू निकालेंगे तो सिक्स ट्रिपल जीरो निकलेगा। दोनों का मल्टीप्लाई करना है, छः का छः से करेंगे तो कितना होगा छत्तीस, तीन ये जीरो, एक ये जीरो, चार जीरो। तो यहाँ पर देखिए छत्तीस हो नहीं सकता, छत्तीस के बाद तीन जीरो, साठ साठ हो नहीं सकता, तो छत्तीस के बाद चार जीरो। तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है बिल्कुल राइट आंसर इस सवाल का हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है और हर बार ऐसा इकाईवां, बारहवां, तिहाईवां, दो तिहाईवां, पाँचवां, इस तरीके से एक सवाल जरूर पूछा जाता है। क्वेश्चन है रिक्त स्थान में क्या आएगा, दो तिहाई प्लस फिल इन दी ब्लैंक है और ग्यारह बारहवां होगा। तो दो तिहाई का मतलब कितना होता है, दो बटे तीन प्लस ये हमको वैल्यू निकालनी है फिल इन दी ब्लैंक वाली, तो हम इसको एक्स अपॉन वाई मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, मान सकते हैं इक्वल टू ग्यारह बारहवां, ग्यारह बारहवां का मतलब ग्यारह बटा बारह। तो x upon y equal to में क्या आएगा, यह आएगा आपका ग्यारह बटा बारह माइनस दो बटा तीन, और अगर हम इनका एलसीएम लेते हैं तो कितना आएगा, बारह और तीन का बारह ही आएगा, तो यहाँ ग्यारह बचेगा और यहाँ चार दूनी आठ, तो तीन ग्यारह में से आठ गया तो तीन बारह, तो तीन बारहवां आएगा आंसर। क्या आएगा, इसको तीन बटे बारह को हम क्या बोल सकते हैं, तीन बारहवां। अब तीन बारहवां की बात करें तो यहाँ पर नौ तिहाई गलत है, एक तिहाई गलत है, तेरह बारहवां ये भी गलत है, तीन बारहवां बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हम किस पे जाएंगे, किस ऑप्शन पे जाएंगे, ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। मर्लिन की माँ ने उससे जन्मदिन पर टॉफ़ियों का पैकेट अपने साथियों को बांटने के लिए दिया। मर्लिन है वो अपनी आ, मर्लिन की जो माँ है उसने टॉफ़ियाँ बांटने के लिए पैकेट दिए। मर्लिन ने टॉफ़ियों का दो बटे सात भाग अदिति को, एक बटा सात भाग अमल को, दो बटा पाँच भाग फरहान को और एक बटा सात भाग जेरी को दिया। यदि उसके पास दो टॉफ़ियाँ बची तो उसके पैकेट में शुरुआत में कितनी टॉफ़ियाँ थी? तो आप इस सवाल को ऐसे कर सकते हैं, टोटल टॉफ़ियाँ कितनी मान सकते हैं, टोटल टॉफ़ी एक्स मान सकते हैं, टोटल टॉफ़ी कितनी मान सकते हैं, एक्स। एक्स टॉफ़ी थी। अच्छा जी, मर्लिन ने टॉफ़ियों का दो बट्टे सात भाग, दो बट्टे सात भाग, तो एक्स का दो बट्टे सात भाग किसको दे दिया, अदिति को दिया, एक्स का एक बटा छः भाग किसको दे दिया, और ये आपका अमल को दिया, और एक्स का दो बटे पाँच भाग किसको दिया, फरहान को दिया, और एक्स का एक बटे सात भाग किसको दिया, जेरी को दिया। अब उसके पास कितनी बची है, दो टॉफ़ी। इसको हम सॉल्व करेंगे। अब सॉल्व करेंगे तो कैसे, इसके नीचे वन मान लेते हैं, तो इन सभी का अगर एलसीएम लेंगे तो बहुत बड़ा पड़ेगा, बहुत बड़ा पड़ेगा। चलिए सर, इसको यहाँ से अगर हम इसको सॉल्व करके लाएंगे तो x की वैल्यू निकल आएगी और एक आंसर आएगा। तो आप लोगों के लिए छोड़ता हूँ इसको सॉल्व करना कि आप लोग इसको सॉल्व करके आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। देखते हैं कौन-कौन स्टूडेंट इसका आंसर लिख पाता है कमेंट बॉक्स में। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, सविता एटीएम से कुछ रुपए निकालने गई, उसे दो हज़ार रुपये के पाँच नोट, मतलब दो हज़ार के पाँच नोट, तो कुल कितने हज़ार रुपये निकाले उसने, एक हज़ार रुपये निकाल लिए। क्लियर है? पाँच सौ के चार नोट, पाँच सौ के चार नोट, तो कुल मिला के कितने रुपए निकाले उसने, दो हज़ार के पाँच नोट, तो ये दस हज़ार हो जाएंगे और ये कितने हो जाएंगे, दो हज़ार रुपये। ठीक है, सौ रुपये के नौ नोट, तो ये कितने बन जाएंगे, आ, आपका बनेगा सौ रुपये के नौ नोट का मतलब नौ सौ रुपये बन जाएगा। सौ रुपये के नौ नोट मिले। रुपये गिनने पर उसे मालूम हुआ कि उसके पास दो सौ रुपये का एक, दो हज़ार का एक नोट और सौ का एक नोट कम मिला है। तो उसने एटीएम से कित-, निकाली गई कितनी राशि है, तो उसने कितने निकाले, देखिए दो हज़ार का एक नोट कम मिला तो इसका मतलब दस हज़ार की जगह पर उसने कितने निकाले थे, आठ हज़ार रुपये निकाले थे। ऐसे यहीं पर कर लेते हैं। क्लियर है भाई, दो हज़ार के पाँच नोट थे, एक कम मिला तो उसे आठ हज़ार रुपये मिले होंगे। सौ का एक नोट कम मिला तो इसका मतलब नौ सौ की जगह पर उसे आठ सौ कम मिले, आठ सौ मिले होंगे। तो आठ हज़ार और दो हज़ार कितने हो गए, दस हज़ार रुपये, और आठ सौ रुपये ये हो गए आपके, सॉरी, तो ये हो जाएगा दस हज़ार आठ सौ रुपये। कितना हो जाएगा, दस हज़ार रुपये, दस हज़ार आठ सौ। उसने एटीएम से निकालने के लिए कितनी राशि भरी थी, ये आपसे पूछा है कि कितनी राशि उसने भरी थी। तो इसका मतलब देखिए, एक तो ये तरीका कि उसने वास्तव में निकाले कितने, दस हज़ार आठ सौ रुपये निकाले। कितने निकाले, दस हज़ार आठ सौ। अब आप इसको ऐसे समझिएगा, दो हज़ार के पाँच नोट थे तो दस हज़ार रुपये तो ये हो गए, ठीक। पाँच सौ के चार नोट थे तो दो हज़ार रुपये ये हो गए। सौ के नौ नोट थे तो नौ सौ रुपये ये हो गए। रुपये गिनने पर उसे मालूम हुआ कि दो हज़ार का एक नोट और सौ का एक नोट कम मिला है। जब उसने रुपयों को गिना होगा तो दस हज़ार आठ सौ रुपये ही उसके पास बचे होंगे। उसने एटीएम से निकालने के लिए कितनी राशि भरी थी, ये पूछा है आपसे। अगर उसे दो हज़ार का एक नोट और मिल जाता और सौ का एक नोट जो कम मिला है उसे वो भी मिल जाता, तो उसे टोटल कितने रुपए मिलते? पंद्रह हज़ार रुपये मिल जाते। तो उसने कितनी राशि भरी थी? पंद्रह हज़ार रुपये की राशि भरी थी। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देख लेते हैं। अनु एक मिठाई की दुकान से दो किलो पाँच सौ ग्राम लड्डू, तो टू के जी पाँच सौ ग्राम लड्डू, तीन किलो दो सौ पचास ग्राम जलेबी, चार किलो रसगुल्ले लाती है। ठीक है सरकार। दुकानदार ने सारी मिठाइयों को डिब्बों में भर दिया जिसकी अधिकतम क्षमता साढ़े से साढ़े सात सौ ग्राम थी, मतलब एक डिब्बे में साढ़े सात सौ ग्राम आएंगे। सारी मिठाइयों को पैक करने के लिए कितने डिब्बों की आवश्यकता होगी? तो साढ़े सात सौ ग्राम तो ये बन गया, चार तीन सात, सात और दो नौ किलो ये बन गया। तो कितने डिब्बे बनेंगे? एक डिब्बा तो यहाँ से बन गया साढ़े सात सौ से। अब नौ किलो में कितने डिब्बे बन सकते हैं ये देखना है। तो नौ किलो का मतलब हो गया नौ हज़ार ग्राम, क्योंकि एक किलो में एक हज़ार ग्राम, साढ़े सात सौ ग्राम का एक डिब्बा होता है। जीरो से जीरो, पाँच से काटेंगे पंद्रह पंजे पचहत्तर, और पाँच से काटेंगे पाँच एकन पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, एक सौ अस्सी। क्लियर है? चलिए पंद्रह से निपटा के देखते हैं एक सौ अस्सी को कितनी बार जाएगा। पंद्रह दाढ़ एक सौ पचास, पंद्रह दूनी तीस, यानी कि बारह बार जाएगा। एक डब्बा साढ़े सात सौ ग्राम का पहले था, तो कुल मिला के कितने डिब्बे बन गए? तेरह डिब्बे बनेंगे। तो सारी मिठाइयों को पैक करने के लिए कितने डिब्बों की आवश्यकता होगी? तो तेरह डिब्बों की आवश्यकता होगी। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक चौराहे पर लगी चौराहे पर लगी चार ट्रैफिक बत्तियां क्रमशः तीस सेकंड, पैंतालीस सेकंड, एक मिनट और पचहत्तर सेकंड बाद बदल जाती हैं। यदि सभी बत्तियां एक साथ दोपहर एक बज के तीस पी एम पैंतीस पी एम पर बदलती हैं तो अगली बार जब वे एक साथ बदलेंगी तो वह समय क्या होगा? देखिए एक तीस सेकंड बाद बदलती है, एक पैंतालीस सेकंड बाद, एक साठ मिनट, एक मिनट यानी कि साठ सेकंड बाद और एक पचहत्तर सेकंड बाद। सभी का एलसीएम लेते हैं, सबका एलसीएम लेंगे तो हम यहाँ पर सीधा सीधा दस का भाग लगा देते हैं तीन, ये दस का भाग लगाएंगे तो ये बनेगा आपका यहाँ पर पाँच और दो का दोनों का भाग लगा देंगे तो पाँच नब्बे पैंतालीस, नौ बच जाएगा यहाँ पर। चलिए दस की जगह पे सीधा पाँच का लगाते हैं, पाँच छक्के तीस, पाँच नब्बे पैंतालीस, बारह पंजे साठ और पंद्रह पंजे पचहत्तर। यहाँ से देखें तो नौ का डिवाइड जाएगा, चार का डिवाइड जाएगा और एक पाँच का डिवाइड जाएगा, तो ये बनेगा आपका। तो कुल मिलकर कितना बन जाएगा, पाँच पाँच पच्चीस और पच्चीस चौके सौ, सौ का नौ से करेंगे तो नौ सौ सेकेंड कितनी आ जाएंगी, नौ सौ सेकेंड बाद। तो नौ सौ सेकेंड को मिनट में बदल देंगे, नौ सौ बटे साठ, जीरो से जीरो गया, पंद्रह छक्के नब्बे, तो पंद्रह मिनट बाद, तो पंद्रह मिनट ऐड कर देंगे इसमें, और क्या है, एक बजकर पैंतीस, एक पैंतीस में पंद्रह मिनट ऐड कर दीजिए तो एक पचास का समय हो जाएगा।
एक पचास पी एम का। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर इस सवाल का हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शहर का तापमान सुबह नौ बजे साढ़े तेईस डिग्री देखा जाता है, प्रत्येक घंटे तापमान पॉइंट सेवन डिग्री नीचे गिर जाता है, तो किस ताप आ, किस समय तापमान साढ़े सॉरी सत्रह दशमलव दो सेंटीग्रेड पहुंच जाएगा? क्लियर है। तो एक घंटे में कितना गिरता है? अच्छा जी, आपका पॉइंट सेवन डिग्री सेंटीग्रेड गिर जाता है। क्लियर है। तो एक डिग्री सेंटीग्रेड बदलने में, एक डिग्री सेंटीग्रेड गिरने में एक बट्टा पॉइंट सेवन आवर, और हमको गिराना कितना है उसको साढ़े सत्रह दशमलव दो, तो यहाँ सत्रह दशमलव दो का गुणा यहाँ हो जाएगा, पॉइंट से पॉइंट क्या सात से काट दीजिए, कितनी बार जाएगा, सात दूनी चौदह, बचे कितने तीन, और ये जाएगा आपका one minute, point seven degree centigrade गिरता है एक घंटे में। ठीक है, एक डिग्री सेंटीग्रेड गिरेगा कितने देर में, तो ये बन गिरेगा आपका एक बटा पॉइंट सेवन, सत्रह दशमलव दो गिराना है तो इतने पॉइंट से पॉइंट गया। अब इसको निपटाते हैं, सात दूनी चौदह, बचेगा कितना तीन, सात चौके अट्ठाईस। क्लियर है। तो लगभग लगभग अगर हम बात करें यहाँ पर इतने घंटे बाद ये गिर जाएगा, तो नौ बजे से इतने टाइम हमको ऐड करना होगा, नौ में चौबीस नौ, पूरा एक साइकिल घूम के आ जाएगा ये नौ बजे से एक साइकिल घूम के आएगा। तो उसके बाद अगर हम बात करें तो कुल मिला के देखिए एक बार रिपीट करते हैं, साढ़े तेईस डिग्री देखा जाता है तो पॉइंट सेवन डिग्री सेंटीग्रेड गिर जाता है एक घंटे में, एक घंटे में पॉइंट सेवन डिग्री सेंटीग्रेड गिरता है। दोबारा से समझने का प्रयास कीजिए, किस तापमान पर साढ़े सत्रह दशमलव दो डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच जाएगा, यानी कितना घट रहा है इसमें से। तो ये अगर हम बात करें तो एक डिग्री सेंटीग्रेड कितने में, one upon point seven degree hour में। क्लियर। तो तेईस दशमलव पाँच से सत्रह दशमलव दो रह जाता है, तेईस दशमलव पाँच से सत्रह दशमलव दो रह जाता है, तो तीन तो ये बचा, तेरह में से सात गए तो छः ये बचा, तो छः डिग्री सेंटीग्रेड के करीब ये आएगा। तो पॉइंट से पॉइंट गया छः दशमलव तीन, सात नब्बे तिरसठ, यानी कि नौ घंटे बाद ये ऐसा हो जाएगा। तो नौ घंटे इसमें ऐड कर देंगे, नौ में नौ घंटे ऐड कर दीजिए, तो नौ बजे से नौ बजे तक बारह होते हैं, तो ये जो आपका टाइम बनेगा आपका तीन बजे का टाइम बन जाएगा। नौ में नौ ऐड करेंगे तो यहाँ अठारह, अठारह का ये जो बनेगा आपका टाइमिंग बनेगा वो तीन बजे का टाइमिंग आपका निकल कर आएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दिए गए अंकों के माध्य और माध्यिका के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सबसे पहले माध्य निकालते हैं, तो पंद्रह प्लस आठ, सभी को सीधा डायरेक्ट ही ऐड कर देते हैं। माध्य निकालने का फॉर्मूला आपको पता है, सभी संख्याओं का औसत बट औसत ही निकालते एक तरीके से। तो पंद्रह और आठ कितने हो गए, और तेईस, तेईस, हाँ पंद्रह और आठ तेईस, तेईस और तेरह छत्तीस, एक सैंतीस, सैंतीस और तेईस साठ, पचहत्तर, पचानवे और एक छियानवे, कुल मिला के कितना बन गया छियानवे। संख्या कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ से काटेंगे तो कितनी बार बारह, तो यानी कि जो आपका एक्स बार है वो बारह आ गया। माध्य कितना निकल आया, माध्य निकल आया आपका बारह, माध्य कितना निकला है बारह। अब बात आती है माध्यिका की, कुल संख्याएं कितनी है आठ, इनको क्रम से लिखते हैं यानी कि ऑर्डर से एक एक, फिर उसके बाद आएगा आपका आठ, फिर आएगा तेरह, फिर आएगा पंद्रह, फिर आएगा बीस, फिर आएगा तेईस, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक बच गई कौन सी, पंद्रह दो बार है तो यहाँ पंद्रह को भी छाप देते हैं। क्लियर है। अब यहाँ से देखते हैं आठ संख्याएं, तो एन बाई टू वाला लग जाएगा, एन बाई टू, तो यानी कि फोर्थ टर्म, फोर्थ टर्म नहीं तो लगेगा, तो one by two fourth term, fourth term क्या होगा, फोर्थ, फोर्थ टर्म ही आ जाएगा आपका। तो फोर्थ टर्म आपका कौन सा होगा, एक दो तीन चार, तेरह होगा, और N by two plus one term तो पंद्रह होगा। तो ये तेरह और पंद्रह कितने हो गए अट्ठाईस, दो का भाग लगाएंगे तो चौदह आ जाएगा। तो आपका एक आया चौदह और एक आया बारह, तो माध्य आया, माध्य आया बारह और माध्यिका आई चौदह। माध्य माध्य से, माध्य माध्यिका से अधिक है, गलत है। माध्यिका माध्य से अधिक है, ये वाली बात बिल्कुल सही है, माध्यिका बड़ी है, दोनों समान है, ये भी गलत है। ज्ञात नहीं किया जा सकता, ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर इस सवाल का हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, लास्ट क्वेश्चन इस सवाल का, इस वीडियो का ये है, और ये क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा गया है। दिए गए पैटर्न पर अगला पद लिखिए। तो देखिए सीधा सीधा है, एक चार नौ सोलह, तो एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह। तो अब की बार कितनी आएगी, पच्चीस आएगी। तो ऑप्शन में से इक्यासी को तो निपटा ही दीजिए। क्लियर है। यहाँ देखिए ए बी सी डी, तो अब की बार क्या आएगा, एक छोड़ के ई आएगा, तो ई बाद में आ रहा है, यहाँ पहले आ रहा है, तो ये वाला ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। ये जो क्वेश्चंस थे आपके सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटेट के अंदर पूछे गए थे। अब भी आपका 2022 में भी दिसंबर में ये पेपर होने वाला है, जिसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो आप लोग अगर सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, बेहतर तरीके से तैयारी कर रहे हैं और अब की बार सिलेक्शन लेना चाहते हैं, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, सभी साथियों के साथ शेयर कीजिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर, बाय बाय।